तो hello friends, welcome to easy English summary. तो आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं क्लास सेवन्थ का चैप्टर नंबर एट, जिसका नाम है a homage to our brave soldiers. तो ये जो चैप्टर है ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है और ये इसका सेकंड पार्ट है। जो इसका फर्स्ट पार्ट है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जो सौम्या होती है वो बताती है कि जो हमारे टीचर हैं उन्होंने हमें चक्रास की इम्पोर्टेंस बताई। उन्होंने बताया कि जो चक्रास होते हैं वो किस किस चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं और वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग था। जो नेशनल वॉर मेमोरियल है वो चार चक्रास से बना हुआ है और वो जो चक्रास हैं वो कॉन्सेंट्रिक सर्कल से बने हुए हैं, मतलब एक के ऊपर एक सर्कल बना हुआ है और हर सर्कल कुछ ना कुछ रिप्रेजेंट करता है। तो जो वो चार चक्रास हैं वो हैं अमर चक्र, वीर चक्र, त्याग चक्र और रक्षा चक्र। और ये सराउंड है 15 मीटर टॉल सेंट्रल एब्लिक्स, एब्लिक्स मतलब कि स्मारक। तो ये जो बना हुआ है ये 15 मीटर टॉल जो स्मारक है उससे बना हुआ है, जिसके बीच में अमर जवान ज्योति जलती रहती है। तो वहाँ जो वॉल्स हैं वहाँ पर म्यूरल्स बने हुए हैं। म्यूरल्स मतलब कि जो वॉल्स के ऊपर कुछ ड्राइंग्स बनी होती है, कुछ पेंटिंग टाइप की बनी हुई होती है, उन्हें कहा जाता है। तो जो इनर मोस्ट लेयर है हमारे नेशनल वॉर मेमोरियल की, वो अमर चक्र को दर्शाती है। अमर मतलब कि इमॉर्टल, मतलब जो मर नहीं सकता कभी भी। और उसी में जो फ्लेम भी है वो भी वहीं पर चलती है। फिर जो हमारे सेकंड चक्र है वो है वीरता चक्र। वीरता चक्र मतलब सर्कल ऑफ ब्रेवरी। फिर जो थर्ड चक्र है वो है त्याग चक्र, सर्कल ऑफ सेक्रीफाइस, जिसकी जो वॉल्स हैं वो ग्रेनाइट टैबलेट से कवर्ड है और जो वो ग्रेनाइट टैबलेट्स हैं उन पर हमारे जो हीरोज़ हैं, हमारे जो soldiers हैं, उनके नाम भी लिखे हुए हैं गोल्डन वर्ड्स में, गोल्डन लेटर्स में उनके नाम लिखे हुए हैं। जो आउटर मोस्ट लेयर है, जो फोर्थ लेयर है, वो है रक्षा चक्र की, द सर्कल ऑफ प्रोटेक्शन। और वहाँ पर कुछ ट्रीज़ जो हैं वो रो में हैं, मतलब कि लाइंस में कुछ ट्रीज़ हैं और जो वो हमारे ट्रीज़ हैं वो ये दर्शाते हैं कि जो हमारा देश है वो पूरी तरीके से प्रोटेक्टेड है, वो भी हमारे soldiers की वजह से। हमारे soldiers ने पूरी तरीके से हमें प्रोटेक्ट करके रखा हुआ है। हम सुबह से शाम तक वहाँ पर घूमे, हमने पूरा एरिया जो है वहाँ पे कवर किया, हमने सब कुछ पढ़ा, सब कुछ जाना कि वहाँ पर क्या-क्या हो रहा था। फिर हमने देखा majestic lawns and grand buildings. तो वहाँ घूमने के बाद हमारी क्लास ने डिसाइड किया कि हम एक प्रोजेक्ट बनाएंगे जो कि नेशनल वॉर मेमोरियल के ऊपर होगा, जिसमें कि हम पांच ग्रुप में डिवाइड हो गए थे और हमने एक एक जो हमारे जवान थे जो कि शहीद हुए थे उन्हें डिसाइड किया था और उनकी जो लाइफ स्टोरी थी उनके बारे में हम बोलने वाले थे। और मैंने चूज़ किया था मेजर पदमपणि आचार्य को, जो कि कारगिल वॉर में लड़े थे 1999 में और उन्हें अवार्ड किया था महावीर चक्र से। वो बहुत ही ज़्यादा एक ब्रेव सोल्जर थे और उनकी फ़ोटो भी यहाँ पर दी गई है। उन्होंने वॉर में जाने से पहले अपने पिताजी को एक लेटर लिखा था जिसमें कि उन्होंने बोला था कि मुझे वॉर में जाने से पहले बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा, बिल्कुल भी घबराहट नहीं हो रही, मैं पूरी तरीके से तैयार हूँ वॉर में जाने के लिए। फिर उन्होंने भगवत गीता का एक सार भी वहाँ पर लिखा हुआ था, भगवत गीता का एक श्लोक जो कि है हतो व प्रयासी स्वर्ग चित्वा व भयोसा महीम तस्म दुष्टिस कन्वो युद्ध कृत निश्चय। अब हो सकता है कि मैंने ये जो श्लोक है वो ठीक से ना पढ़ा हो, आप लोग आ, अपने बुक में से वो पढ़ सकते हैं और मैं यहाँ पर भी मेंशन कर दूँगा। इसका मतलब मैं आपको बता देता हूँ। इसका मतलब होता है कि तुम जब वॉर में जाओगे तो या तो वहाँ पर तुम जीत हासिल करोगे या फिर तुम वहाँ पर शहीद हो जाओगे और फिर तुम स्वर्ग में पहुँच जाओगे, जो कि एक जीत है क्योंकि तुम हमेशा के लिए वहाँ पर अमर हो जाओगे। यहाँ पर एक वेबसाइट भी दी गई है जो कि हमारे गवर्नमेंट ने अलॉट कराई थी, जिससे कि आप इस मेमोरियल के बारे में और ज़्यादा जान पाएंगे। फिर इसके बाद वो बताती है कि हम कल बेंगलुरु पहुंच गए हैं और तुम अपने पेरेंट्स को मेरा रिगार्ड देना, मुझे उनकी काफ़ी याद आती है और तुम्हारी मदर के हाथ के बने हुए छोले भटूरों को मैं बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ, तुम उन्हें ज़रूर बताना और अमित को मेरी तरफ से हेलो बोलना। Your friend Saumya. तो इस तरीके से जो ये लेटर था ये ख़त्म होता है। फिर इसके बाद जो आनंद है वो इसके रिप्लाई में एक लेटर देता है जो कि अब नेक्स्ट लेटर होने वाला है जो हम पढ़ेंगे। House number sector date 24 April 2022। Dear Saumya, it was such a pleasant to receive your letter and I enjoyed a lot to reading it. इसका जो एक्सपीरियंस था वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। मैंने फ़ील किया कि तुमने वहाँ पर क्या-क्या एंजॉय किया, क्या-क्या चीज़ें तुमने वहाँ पर ऑब्ज़र्व करी और क्या-क्या नॉलेज तुमने गेन करी। तुमने बहुत अच्छी तरीके से और डिटेल में यहाँ पर हर एक चीज़ को दिया है। वहाँ पर लोग सिर्फ और सिर्फ मॉन्यूमेंट्स को देखने जाते हैं, कोई भी वहाँ पर फील नहीं करता कि वहाँ पर किन स्टोरीज़ को वहाँ पर बताया गया है और वो जो लोग शहीद हुए हैं और उनकी क्या-क्या स्टोरीज़ थी उसके पीछे। लेकिन तुमने इसको अच्छी तरीके से जाना समझा, जिसकी जिसकी मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है। मुझे ऐसा लगता है कि ये हमारी ड्यूटी है कि हम ऐसी प्लेसेस को विज़िट करें और हमारे सोल्जर्स के बारे में और ज़्यादा जानें, उनके सेक्रीफाइसेस को और ज़्यादा जानें जिन्होंने हमारी कंट्री को प्रोटेक्ट करने के लिए इतनी ज़्यादा मेहनत करी और सेक्रीफाइस किया। ये बहुत अच्छी बात है कि तुम्हारे स्कूल वालों ने तुम्हें इतनी अच्छी जगह पे विज़िट करवाया और तुम्हें इतनी ज़्यादा नॉलेज दी और तुम्हारे जो प्रोजेक्ट है उसके लिए तुम बेस्ट ऑफ लक, तुम बहुत अच्छा प्रोजेक्ट करने वाली हो, मुझे पता है। मुझे अब इस लेटर से अपना टाइम याद आ गया जब मैं मेमोरियल देखने गया था मेरी सिटी में, जो कि नेशनल मार्टिर्स डे पे था। मार्टिर्स डे मतलब कि शहीद दिवस। शहीद दिवस पे वो चंडीगढ़ के गार्डन में गया था, जो कि एक वॉर मेमोरियल जैसा ही है।